हेलो एवरीवन, नमस्कार। मैं हूँ आराधना, स्वागत करती हूँ आपका अपने गार्डनिंग चैनल पे। फ्रेंड्स, ये है बहुत ही प्यारी रेन लिली यांती चंद्रा, डबल वैरायटी है। येलो कलर में ये खिलती है जब भी तो बहुत ही सुंदर लगती है। और दूसरी ये है सारपी रेड। तो आज मेरे रेन लिली के पॉट्स में जो भी फ्लावरिंग हुई है वो सब डबल में हुई है और आप देख सकते हैं कितना प्यारा कलर है इनका। और ये शायद लास्ट ब्लूम हो सीज़न का, क्योंकि अब ठंडियाँ आ रही हैं तो इतना ज़्यादा ब्लूमिंग नहीं होता है। और आप अक्सर देखते होंगे कि बारिश के बाद में जो आपके पॉट्स हैं उसमें ऊपर एल्गी जम जाती है, ग्रीन ग्रीन हो जाता है। तो ऐसे में आपको थोड़ा सा इन पॉट्स को किसी शार्प चीज़ से मिट्टी को कुरेद देना है ताकि इसमें जो भी आप खाद पानी डालें तो वो अंदर तक जाए, क्योंकि अगर ऐसा नहीं करते हैं तो ये अंदर ऑब्जर्व नहीं होने देती, साइड से पानी बाहर निकल जाता है, रूट्स तक कुछ पहुंचता ही नहीं है। फ्रेंड्स, रेन लिली जैसा कि नाम है कि ये रेन में ही खिलता है, तो चाहे ठंडी हो या फिर बारिश, जब भी बारिश होगी तो ये खिलना शुरू कर देगी। इसके लिए क्लाइमेट ये बारिश वाला होना चाहिए बस, और इससे ज़्यादा कुछ नहीं चाहिए इसको।
फ्रेंड्स, रेन लिली की जो नॉर्मल वैरायटीज़ होती हैं वो तो सस्ती होती हैं, दस बीस रुपए में मिल जाती हैं, लेकिन ये थाई और हाइब्रिड वैरायटीज़ काफ़ी महँगी होती हैं। तो मैं इसको एक या दो बल्ब ले लेती हूँ, उसके बाद में अपने पॉट्स में डाल देती हूँ। जब ये मल्टीप्लाई हो जाते हैं तब इनको ग्राउंड में शिफ्ट कर देती हूँ। दोस्तों, एनपीके का असर प्लांट्स पे पंद्रह दिन तक रहता है, तो ये आपके प्लांट को ग्रीन रखने में भी हेल्प करता है और इसकी रूट्स को भी अच्छा करता है। तो एनपीके जो होता है वो लिक्विड फॉर्म में यूज़ किया जाता है। आप इसको पत्तियों पे छिड़क सकते हैं, आप चाहें तो रूट्स में भी डाल सकते हैं, इसका कोई भी नुकसान नहीं है। और बल्ब्स बहुत ही हेल्दी बनते हैं। जब पत्तियां अच्छी रहेंगी, ऊपर का प्लांट अच्छे से ग्रो करेगा तो नीचे बल्ब्स भी अच्छे बनते हैं और बहुत ही जल्दी मल्टीप्लाई भी होते हैं। दोस्तों, अगर आप परचेज़ करना चाहते हैं रेन लिली बल्ब्स तो आप मुझसे परचेज़ कर सकते हैं। आपको लोकल वैरायटीज़ तीन से छः रुपये में मिल जाएंगी और आपको ये थाई और hybrid variety starting from thirty rupees. तो आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। मैं अपना कांटेक्ट नंबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर कर दूंगी। आज के लिए बस इतना ही। नमस्कार, happy gardening, thanks for watching.